नमस्कार। एक विशेष बात मैं किडनी फेल्योर के पेशेंट्स के लिए बताना चाहती हूँ। किडनी फेल्योर में लंग्स, लिवर और किडनी तो इन्फेक्टेड होती है, हार्ट भी इन्फेक्टेड होता है। कई बार हार्ट का जो साइज़ है वो बढ़ जाता है, जिसको कार्डियोमेगाली के नाम से जाना जाता है, और लिवर फैटी हो जाता है। लिवर फैटी होने की वजह से कई बार जो इंसुलिन सिक्रेट होना चाहिए वो इंसुलिन सिक्रेट नहीं होता है और इसकी वजह से जो पेशेंट है उसको डायबिटीज़ भी हो जाती है। लंग्स में प्लूरिसी डेवलप हो सकती है। यदि यूरिन का आउटपुट 1500 एम एल से कम है तो आप चिंता का विषय है। आ, दूसरे नंबर यह है, यदि 1500 एम एल से कम हो लेकिन यूरिन का आउटपुट लगातार है तो आपको घबराने की आवश्यकता नहीं है। किसी भी आयुर्वेद विशेषज्ञ के पास जाकर आप किडनी के बारे में जो प्रॉब्लम है उसको आप शेयर करके और तत्काल प्रभाव से अपना ट्रीटमेंट अगर शुरू करवाते हैं तो इसका समाधान हो जाता है। आप चाहें तो आप मुझसे भी सलाह ले सकते हैं। मैंने ऐसे तमाम पेशेंट्स को राहत दी है जो किडनी फेल से 98 परसेंट किडनी फेल है, जिनकी यूरिन का आउटपुट नहीं है और उनको लंग्स की भी प्रॉब्लम थी, आ, कुछ भी यानी पानी भी पीते थे तो वॉमिट हो जाती थी। इस प्रकार का जो सीवियरिटी थी जिस पेशेंट्स के, आ, उनको काफ़ी हद तक लाभ पहुंचाया है और वो चार पाँच साल हो गए इस समय तक भी बिल्कुल वेल बीइंग है, बहुत अच्छे सेहतमंद हैं। चाहें तो आप भी मेरी सलाह ले सकते हैं। मेरा नंबर है nine eight two eight six one two six eight four. नमस्कार।